हेलो दोस्तों, उत्तर प्रदेश सस्पेंस आयोग ने आज अपना सस्पेंस आखिरकार खोल ही दिया। जैसे कि मैं आप लोगों को बता रही थी, पेपर स्थगित होगा ही होगा और नोटिफिकेशन 15-16 तारीख तक आ गया है। तो देखिए 16 अक्टूबर को आपका नोटिफिकेशन आ चुका है कि ये पेपर आपका स्थगित हो रहा है। जो 27 अक्टूबर का पेपर था, अब वो दिसंबर माह के मध्य तक आयोजित किया जा सकता है। मतलब अभी भी इन लोगों को कंफ्यूजन है कि इनको पेपर कब कराना है, सात को कराना है, आठ को कराना है। अब तो फिक्स डेट दे दो, दिसंबर के मध्य मतलब कब, पंद्रह को। अब बाईस को तो आर हो गई एग्ज़ाम में दिसंबर में, तो फिर लग रहा है कि वो पोस्टपोन होगा कि एक ही हफ्ते में दो एग्ज़ाम ये लोग कैसे करा लेंगे। चलिए देखते हैं उत्तर प्रदेश पब्लिक सस्पेंस आयोग जो हमने नाम रखा है वो आगे क्या-क्या सस्पेंस लेके आती है। मार्च का पेपर पोस्टपोन करते करते ये अक्टूबर में लेके आए, अक्टूबर में पोस्टपोन करके अब दिसंबर में लेके गए हैं। अब भगवान ही भरोसे है कि दिसंबर में भी ये लोग अच्छे से पेपर करा सकते हैं या नहीं करा सकते। बट ये सब तो ठीक है, चलिए आप लोगों को टाइम भी मिल गया दो महीने का, बट इसमें अपनी तैयारी बिल्कुल भी ढीली मत रखिएगा, क्योंकि आप लोग कर सकते हैं और बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। हज़ार वैकेंसीज़ है, वैकेंसीज़ कोई भी कम नहीं है और सिर्फ और सिर्फ आपको एक सीट अपनी रिज़र्व करनी है और एक सीट आप बहुत आराम से कर सकते हैं। आप पढ़ने में मन लगाइए, अच्छे से पढ़ाई करिए। और जिसने अगर प्री काफ़ी हद तक तैयार कर लिया था सत्ताईस अक्टूबर के हिसाब से, तो अब थोड़ा बहुत मेंस भी पढ़ सकता है, क्योंकि प्री निकालना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, चीज़ है मेंस आप क्लियर करें। तो इसके लिए आप हमारे चैनल पर भी विज़िट कर सकते हैं, काफ़ी मेंस की वीडियोस उस पर पड़ी हुई हैं और आप जैसा अभी कमेंट करेंगे तो मैं उस हिसाब से और वीडियोस डाल दूँगी, क्योंकि आपके कमेंट इतने नहीं आ रहे हैं तो मैं मेंस पे फोकस नहीं कर रही हूँ इतना। तो आप लोग अच्छे से प्री पे फोकस कीजिए और जिसके पास टाइम हो, जो कर चुका है वो डेली एक मॉक टेस्ट दे और मेंस का भी साथ के साथ एक दो घंटा टाइम दे के चले, ताकि आगे उसको दिक्कत ना आए एक साथ सारे सब्जेक्ट करने में। चलिए एक मुद्दा और ले लेते हैं NORMALISATION का। तो आप लोग अपने इतने वक्त में से थोड़ा सा पाँच दस मिनट का टाइम निकाल के ट्वीट ज़रूर कर दीजिएगा योगी जी को और आयोग को कि हमें दो दिन में पेपर नहीं चाहिए। जैसे पहले होता आया है, आज तक होता आया है कि एक ही दिन में पेपर होता था और आयोग बहुत अच्छे से उस पेपर को कंडक्ट कराते थे और अ, कोई NORMALISATION की प्रक्रिया नहीं होती थी, क्योंकि आज तक NORMALISATION जहाँ जहाँ अपनाया गया है, इंसान का अगर लक काम किया तो आप प्री में आपका सिलेक्शन होगा, अगर आपका लक काम नहीं किया तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए, यहाँ NORMALISATION में कुछ क्वेश्चन गलत ये लोग करेंगे ही करेंगे, क्वेश्चन गलत करेंगे तो NORMALISATION की प्रक्रिया पे इफेक्ट आएगा ही आएगा।
तो आप लोग होप समझ सकते हो कि मैं यहाँ क्या कहना चाह रही हूँ। तो इसलिए आप लोग आयोग से योगी जी को हमेशा हर डेली लगभग ट्वीट करते रहिए। बाकी प्रयागराज में जो आपका यहाँ पर धरना प्रदर्शन चल रहा है और बीच बीच में एस्पिरेंट जाके अपना विरोध दर्ज कर रहे हैं, वो तो कर ही रहे हैं। तो अगर आप उसका हिस्सा बन सकते हैं तो बनिए, नहीं बन सकते तो आप जहाँ जितनी दूर बैठे हैं, दूर दराज बैठ के तैयारी करें, करिए। बट जो काम आप कर सकते हैं करिए, दूसरों पर मत छोड़िए कि चलिए वो एस्पिरेंट कर रहा है तो मैं अपनी पढ़ाई करता हूँ, क्योंकि आपसे भी जुड़ा है ये मुद्दा, एक ही एस्पिरेंट से नहीं है, एक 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 करके ही पुल तैयार होता है, एक बंदे से कुछ नहीं हो सकता। अगर आप लोग सब लोग मिलजुल के काम करेंगे तो ये ज़रूर संभव हो सकता है। तो होप आपको समझ में आया होगा कि मैं NORMALISATION की प्रक्रिया के बारे में क्या कहना चाह रही हूँ आपसे। आपका इसमें बहुत बड़ा नुकसान है। तो चलिए, नोटिफिकेशन आ चुका है, आपको बहुत बहुत मुबारक। अब आप लोग अपनी दिवाली थोड़ी चैन से मनाइए। जिसको जहाँ अपने घर जाना है वो जा सकता है और जिसको जहाँ पे रहना है वहाँ रह के दिवाली पे थोड़ी चैन की सांस ले सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching success मंच।